Taurus, welcome to Arya angelic guidance. I hope आप सब अच्छे होंगे, अपने लाइफ में सब बढ़िया कर रहे होंगे और अपना ध्यान रख रहे होंगे। आज मैं फिर आपके सामने रीडिंग लेके आई हूँ और हम देखेंगे आपका 2023 कैसा रहने वाला है। तो चलिए आइए शुरू करते हैं। पहले हम ट्रेडिशनल टैरो से देखेंगे आपके लिए क्या मैसेज आते हैं। Cards please guide Taurus. Ace of Wands, okay, Seven of Swords, Star, oh my God. पता है मुझे यहाँ पे आपके लिए क्या मैसेज मिल रहा है? जो सबसे पहले मैसेज चैनल हो रहा है इन कार्ड्स को देखे, मैं कहूँगी आपके लाइफ में बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी आने वाली है 2023 में और उसको गंवाना नहीं है, उसमें केयरलेस नहीं होना, क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा चांसेस है कि आपकी विश फुलफिलमेंट होगी, ठीक है। जो अचीव करना चाहते हो तो वो अचीव करोगे। अब दो पहलू आ रहे हैं यहाँ पर, जैसे एस ऑफ वॉन्ड्स आए हैं, the star आया है, आपकी कोई विश फुलफिलमेंट, या मैं कह सकती हूँ कि अगर कोई अपॉर्चुनिटीज आई हैं तो आप उसका फ़ायदा मिलेगा। लेकिन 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 अगर आपने थोड़ा सा भी केयरलेस किया तो यहाँ बहुत ज़्यादा चांसेस है कि आप में से काफ़ी लोग का दिल भी टूट सकता है, ठीक है। तो उस चीज़ के लिए कभी केयरलेस नहीं होना, मेहनत करनी है, ठीक है। बाकी और भी हम कार्ड देखेंगे, फिर एक्सप्लेन करती हूँ पूरा। Okay, tower, queen of cups, the fool. मैं इतना कहूँगी, देखो भाई, लव की बात करूँगी, अगर आपके लव लाइफ में टावर मोमेंट आ आएगा, ठीक है, मैं कुछ ये मैसेज भी चैनल हो रहा है कि कुछ लोगों की लाइफ में टावर मोमेंट आ सकता है, ठीक है। तो मैं इतना बता दूँ, अगर आप हर्ट होगे, ये टावर मोमेंट आपको और स्ट्रॉन्ग करके जाएगा और आपको अपने ऊपर भरोसा होगा। यहाँ पे ऐसा लग रहा है कुछ लोग ऐसे हैं जिन्होंने खुद को खो दिया है, ठीक है, खुद को खो दिया है प्यार में, प्यार के चक्कर में, प्यार के चक्कर में मैं अब सिर्फ उनकी बात कर रही हूँ अभी जो लव वाले एंगल से देखने आए हैं, ठीक है, जिनका रिलेशनशिप चल रहा है या टूटा है या फिर कुछ भी हुआ है, मैं उनकी बात करूँ कि आप अपने आप को खो रहे हो प्यार के चक्कर में, और जब आपने आप को खोना शुरू कर देते हो वहां से टावर मोमेंट शुरू हो जाता है आपके लाइफ में, ठीक है, यानी ये थ्री ऑफ सोर्ड्स भी। तो जब आप अपने आप को खो दे रहे हो तो ये एक बहुत बड़ी गलती है आपकी और ये आपको शायद आगे जाके रियलाइज होगी। Queen of cups, specially females की बात कर रही हूँ मैं, मेल्स की बात भी नहीं कर रही हूँ। अगर मैं देखूँ ऐसे फीमेल्स एंड मेल्स का परसेंटेज तो मैं फीमेल्स को ज़्यादा देखती हूँ इन सब चीज़ों में, ठीक है। बट मैं ऊर्जा की बात करती हूँ। देखो जिनको मेल्स को भी ज़रूरत है वो भी ये मैसेज को ले सकते हैं कि पहले खुद की वर्थ समझो, ठीक है। मैं, मैंने कहीं सुना था जो प्यार देते हैं, ठीक है, और जो ले रहे हैं, जो ले रहे हैं वो खुद को खुश, खुद कहते खुशकिस्मत, सॉरी खुशकिस्मत समझे, ठीक है, मतलब खुद को लकी समझे वो कि आपको कोई प्यार कर रहा है। जो प्यार दे रहे हैं वो उपहार दे रहे हैं, गिफ्ट दे रहे हैं उन्हें, ठीक है। तो हमेशा मैं इतना बताती हूँ, देने वाला सबसे बड़ा होता है। और आप किसी को प्यार किए जा रहे हो, किए जा रहे हो और वहां से कुछ नहीं हासिल हो रहा आपको, आप बल्कि हर्ट हो रहे हो, ठीक है। तो वो जो आप दे रहे हो ना किसी को, उसको दिए जा रहे हो, दिए, वो बंद करने की ज़रूरत है आपको। आपको खुद की वर्थ समझने की ज़रूरत है। मैंने कहा ना देने वाला बड़ा होता है, ठीक है। तो आप किसी को प्यार दिए जा रहे हो, दिए जा रहे हो, बट वो आपके प्यार का कोई मतलब नहीं समझ रहा, ठीक है। वो इन रिटर्न बल्कि आपको पेन दे रहा है, पेन दे रहा है। तो अब आपको समझने की ज़रूरत है इसमें कि आप बड़े हो, ठीक। अगर वो, वो कुछ गलती कर भी रहा तो आपको बताना चाहिए, नहीं समझ में आ रहा उसको, वो नहीं समझ सकता उस चीज़ों को, तो आपको खुद, खुद में कुछ सुधार करने की ज़रूरत है कि बस बहुत हुआ, ज़्यादा टॉलरेट करना भी चीज़ों को, फिर ये इतना आप ज़्यादा टॉलरेट करोगे ये भी टॉक्सिक रिलेशनशिप में कन्वर्ट होता चला जाएगा, ठीक है। एक बैलेंस होना बहुत ज़रूरी है, इक्वल गिव एंड टेक होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो इन चीज़ों को आपको समझने की ज़रूरत है, नहीं तो आपके लाइफ में टावर मोमेंट्स आएंगे, ठीक। अगेन यहाँ पे अगर मैं देखूँ तो दिख रहा है कि केयरलेसनेस, केयरलेसनेस की वजह से, आपके भी कुछ केयरलेसनेस की वजह से आप आपके 2023 में टावर मूवमेंट्स देख सकते हैं। तो चीज़ों को थोड़ा संभाल के, ठीक है। या फिर कुछ ऐसे लोग भी हो सकते हैं जो आपको चीट कर सकते हैं, धोखा दे सकते हैं। तो इन सब चीज़ों का भी आपको ध्यान रखने की ज़रूरत है, क्योंकि ये चांसेस बहुत है, ठीक। अब आपका जो कार्ड आया है, मैं इतना बताऊँ कि वो काफ़ी बैलेंस्ड आया है। बहुत बुरी चीज़ें भी नहीं है, बट कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनसे आपको सावधान रहना हो सकता है, जैसे कि ये दो कार्ड एंड ये थर्ड वन भी। तो यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ कि शायद आपको लोग धोखा दे सकते, तो उनसे थोड़ा बच के रहिए। लोगों की वजह से या आपकी केयरलेसनेस की वजह से टावर मोमेंट लाइफ में आ सकते हैं, ठीक है। बाकी मैं देख रही हूँ कि आप अपनी सेल्फ वर्थ समझोगे, यहाँ आप किसी से इमोशनली अटैच भी हो सकते हो, आपको प्यार हो सकता है किसी से, बहुत चांसेस है यहाँ पे। और ये कुछ अनकंडीशनल लव हो सकता है, तो आपकी कोई विश फुलफिलमेंट भी हो सकती है, इमोशंस एंड लव के मामले में कोई विश फुलफिलमेंट भी होते हुए दिखाई पड़ रही है। मैं देख पा रही हूँ आप अपनी गलतियों से ये हो सकता है चांसेस कि आप, आपके लाइफ में अपॉर्चुनिटीज आए और आप उसका फ़ायदा ना उठा पाए। तो अपनी अपॉर्चुनिटीज़ को अच्छे से ग्रैब करो, उसका फ़ायदा उठाओ, कुछ बढ़िया सक्सेसफुल, अ, सक्सेसफुल कुछ करो, अचीव करो गोल को, ये बहुत ज़रूरी है आपके लिए। दूसरा मैं यहाँ कह रही हूँ कि अपना कर्म करो, कर्म बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे कर्म, कर्म करना बहुत ज़रूरी है। आप में से काफ़ी लोग 2023 में ऊपर वाले के भरोसे नहीं रह सकते, नहीं रह सकते। उस पर विश्वास करो, वो बहुत अच्छी बात है, लेकिन कर्म भी करना है। यहाँ कर्म की ऊर्जा बहुत कम आई है आपके लिए, तो प्लीज़ अपने कर्म करो। क्योंकि यहाँ पे जिस तरह से ये दो कार्ड आया है, मैं देख रही हूँ कि ऊपर वाले पे बहुत भरोसा, अरे हो जाएगा, ठीक है, देखा जाएगा, ऊपर वाला तो है ही है, है ना। ये नहीं चलेगा यहाँ पर, यहाँ पे कर्म करना बहुत ज़रूरी है आपके लिए। आइए देखते हैं और क्या कार्ड है। डेटिंग, आप किसी को डेट कर सकते हो, ठीक है, किसी को पसंद कर सकते हो, किसी को जानने की इच्छा रखोगे, किसी से प्यार हो सकता है।
This energy is intense, masterful, thoughtful. देखो मैं इतना बता दूं कि आपकी एनर्जी काफ़ी इंटेंस हो सकती है, ठीक। कोई ऐसा काम करोगे जिसमें से आप मास्टर हो या फिर आप सब काम बहुत बेहतर तरीके से करने में विश्वास रखते होगे या करते होगे, बहुत ज़्यादा सोचोगे और बहुत ज़्यादा चार्मिंग दिखने वाले हो, ठीक है। तभी मैं देख रही हूँ कि आप लोगों को अट्रैक्ट कर रहे हो। काफ़ी चीज़ें सीक्रेट भी रखोगे, सब सब की सारी बातें नहीं बताओगे, ठीक है, और थोड़ा पॉजिटिव भी रहोगे अपनी चीज़ों को लेकर, ठीक है। 2023 में क्लिनजिंग बॉडी एंड स्पिरिट, मैं देख रही हूँ कि आप अपना ध्यान रखो, ठीक है। और मैं ज़्यादा ये भी देख पा रही हूँ कि आप थोड़ा रिलैक्स मोड में ज़्यादा रहने वाले हो, इसलिए मैंने कहा कर्म करना है। दूसरा ये अच्छी बात है कि आप थोड़ा रिलैक्स करते हो और खुद को पॉजिटिव रखते हो, खुद को क्लीन करने में विश्वास रखते हो कि ये नहीं कि नेगेटिव ऊर्जा आपके आसपास रहे, ठीक है। तो ये चीज़ों का ध्यान रखोगे आप। नॉट द राइट टाइम, किसी चीज़ के लिए अभी सही समय नहीं आया है आपके लिए, तो जल्दबाजी ना करें। ये देखिए टावर मूवमेंट आ रहा है, देखिए मैं इतना कहूँगी अगर लाइफ में टावर मूवमेंट आ रहा है इसका मतलब वो चीज़ आपके लिए नहीं बनी है या वो सही समय नहीं है, ठीक है। तो ये नहीं कि अगर आपका काम बना नहीं तो आप दूसरी बार ट्राई नहीं कर सकते, ठीक है। अगर आप एक बार गिरोगे, दो बार गिरोगे, इतना समझ लेना बार बार करना, गिव अप अगर किसी चीज़ पे आप नहीं करते हो तो वो चीज़ आपको मिल के ही रहती, चाहे जो हो जाए। तो किसी भी चीज़ पे गिव अप मत करना, कोई चीज़ के लिए आपके लिए हो सकता है वो सही समय ना हो, लेकिन आगे जाके बन जाए आपके लिए सही समय, ठीक है। Okay, your loyalty and faithfulness misplace by serving two man. देखिए अब आपकी लॉयल्टी किस काम की जब आप दो लोग को सर्व कर रहे हो तो, ठीक है। स्पेशली मैं लव की बात करूँ कि आप दो लोग से डील कर रहे हो, सोचो ये भी रहे वो भी रहे, तो ये नहीं हो सकता। आप किसी एक पर्सन के साथ ही रहोगे तभी सक्सेसफुल होगे लाइफ में, नहीं तो आगे जाके बहुत बड़ी प्रॉब्लम में फंसने वाले हो, ठीक है। दूसरा मैं देख रही हूँ अगर दो काम भी कर रहे हो तो भी उस पर आपको बैलेंस लेके चलना पड़ेगा, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगी ना, फिर आप यहाँ के रहोगे ना वहाँ के रहोगे, कहते हैं ना, तो इन चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा। इंक्रीज अवेयरनेस, मैं कह यहाँ पे मैं कहूँगी जितना हो सके आप ज़्यादा से ज़्यादा अवेयर रहो, चीज़ों के बारे में इंफॉर्मेशन लो, जानो समझो, इंटरनेट है ही आपके पास, ठीक है। बाकी बुक्स वगैरह भी आपकी बहुत मदद कर सकती हैं। मैं मैं देख पा रही हूँ कि आप जितना आप जानोगे, अगर ऐसे भी नहीं कर सकते मेडिटेशन करो, उससे भी आपको बहुत ज़्यादा अवेयरनेस बढ़ेगी, ठीक है। तो आप अपने कामों को सही तरीके से कर पाओगे, खुद को पॉजिटिव रख पाओगे, ठीक है। और यहाँ पे है deep connection, trust your inner voice, अपने मन की आवाज़ सुनो। आपकी मन की आवाज़ कभी भी आपको गलत गाइड नहीं करेगी। आपकी मन की आवाज़ इतना समझ लो इक्वल्स टू गॉड, इस वजह से कह रहे हैं कि अपनी मन की आवाज़ सुनो, उसको समझो, जानो। सोल की, मन की भी नहीं कहूंगी, मन तो भटकता है भाई, सोल नहीं भटकती, सोल आपको सही जवाब देती है, तो सोल की सुनो। Nothing will come of this situation, कुछ तो आपके लिए नो है, नॉट है, ठीक है। और आपसे कहा जाए ज़्यादा परेशान वगैरह मत होइएगा, नेगेटिव एनर्जी से मत जाएगा, क्योंकि उसको में जाने का कोई मतलब नहीं ना कोई फ़ायदा होने वाला है। जितना हो सके लाइफ में पॉजिटिव रहना है, अवेयरनेस को बढ़ाना है, ठीक है, खुश रहना है और विजडम गेन करनी है।
Come to the edge. मैं यहाँ देख पा रही कुछ ऐसी चीज़ें हो सकती हैं जो काफ़ी हद तक अब जैसे, अ, उसका रिजल्ट आपको दिखने वाला हो या उसका कुछ तो होने वाला हो, अब बस बहुत हो गया, कहते हैं ना किसी भी चीज़ के लिए भी होता है कि अब बस बहुत हो गया, ठीक है। और आपको अपना ध्यान भी रखने की ज़रूरत मैं यहाँ देख पा रही हूँ है कुछ चीज़ों में, जैसे कि आप लोग क्लिनजिंग वाला आया भी है तो आपको अपना ध्यान भी यहाँ पे रखने की बहुत ज़रूरत है। मैं देख पा रही हूँ कि आपके लिए रिस्क, रिस्क वाला काम भी करना फ़ायदेमंद हो सकता है। और ये भी देख पा रही हूँ जो भी काम करो शिद्दत से करो, पैशन, यहाँ पैशन की बात भी करी जा रही है, जो भी काम कर रहे हो शिद्दत से करो। सॉलिट्यूड मैं यहाँ देख रही हूँ, देखिए मैंने कहा बुक्स वगैरह, अवेयरनेस, देखिए आपके लिए इंक्रीज अवेयरनेस आई है, बुक का भी आया है। अपनी फाउंडेशन, अपने आप को अंदर से स्ट्रांग करो। वो पिलर देख रहे हो उस पर्सन के पीछे, वो पिलर क्यों है यहाँ पर, ये पिलर स्ट्रांग होने को कहा जा रहा है आपसे, ठीक है। सॉलिट्यूड मतलब होता है मतलब अकेले रहो, कभी-कभी अकेले भी होना पड़ता है, ज्ञान इकट्ठा करना पड़ता है, और ज्ञान की प्राप्ति अकेले भी होती। क्यों लोग चले जाते हैं जंगल वगैरह में बैठ जाते हैं, मेडिटेशन करने लगते हैं, क्यों? क्योंकि उस ज्ञान की प्राप्ति, खुद से क्वेश्चन करना, खुद को जानना, ये सब अकेले में ही होता है, भीड़ में नहीं होता है, ठीक है। आपसे कह रहे हैं कि अपने करियर पे फोकस करो, कुछ करो, कुछ बड़ा करो, अलग होके भी, ठीक है। ज़रूरी नहीं है कि लोग साथ नहीं तो हम अकेले जी नहीं सकते, अकेले रह नहीं सकते, ठीक है। तो खुद को अगर अकेला भी कर रहे हो तो अपने ऊपर काम करो, अपने ऊपर फोकस करने को कहा जा रहा है, ठीक है। हैप्पी फैमिली, ये बहुत ही अच्छा साइन है। आप में से काफ़ी लोग की यहाँ मैरिज होने का भी मुझे दिखाई पड़ रहा है, ठीक है। अ, एक फैमिली में भी कुछ लोगों की हैप्पीनेस आ रही है, खुशियाँ आ रही हैं आपके फैमिली में, और मैं देख पा रही हूँ आप खुद पर ध्यान दोगे और अपने फैमिली पे ध्यान दोगे, आपके लिए ये ज़-, ये चीज़ ज़्यादा मैटर करेगी, ठीक है। यहाँ पे मैं देख रही हूँ सेंटर आप हो, ठीक है, सेंटर आप हो, आप क्या कर रहे हो, किससे मिलते हो, किससे जुलते हो, वो सब, मतलब आप कितने लोग को सर्व कर रहे हो, आप अपना क्लिनजिंग कर रहे हो, अपना ध्यान दे रहे हो कि नहीं, ठीक है। ये सारी चीज़ें बहुत मैटर करती है। आप अपने आप को किस तरह से ट्रीट करो, ये सब कुछ आपके ही चारों ओर घूम रहा है, आप सेंटर हो इस चीज़ का, ठीक है। आपको अपने ऊपर वर्क करना है। अगेन यहाँ पे दो चीज़ पे आई है, सिजोफ्रेनिया, यहाँ पे बता रहा है कि अगर पास्ट को नहीं छोड़ोगे तो प्रेजेंट में आगे नहीं बढ़ पाओगे, कुछ चीज़ों को भूलना पड़ता है, दो में से कोई एक चीज़ चूज करनी ही पड़ती है आपको, ठीक है। ये भी बताता है, और ये भी बता रहा है कि अगर पास्ट में रहोगे तो आगे नहीं बढ़ पाओगे, ठीक है। तो कोई चीज़ जब तक छोड़ोगे नहीं तो ऐसे बीच में लटके रहोगे, जैसे ये भी है डॉग में, दो लोगों को सर्व कर रहे हो, ठीक है, फंसोगे आप ही जाके, ये है। दो लोग को अगर आप चालाकी कर रहे हो ना कि मैं बहुत चालाक हूँ, मैं दोनों लोगों को सर्व, सर्व कर सकता हूँ, दो लोग से रिलेशनशिप रख सकता हूँ, नहीं, आप चालाक नहीं हो, आप अपने लिए गड्ढा खोद रहे हो, ये मैं आपको बता दूं, इससे आप कभी सुखी नहीं रहोगे, ठीक है। तो ये चीजें हैं। और दूसरा मेन मेल, अगर फीमेल्स आप देख रहे हो तो आपके लाइफ में कोई मेन मेल आएगा। दूसरा, अगर मेल्स आप देख रहे हो तो आपको वो पर्सनैलिटी बनानी है मेन मेल वाली, ठीक है। ये नहीं कि आप सपोर्टिंग रोल में रहो हमेशा, आप एक, एक वो वैसा किरदार बनो जो मेन रोल में हो, ठीक है। तो आपको अपने ऊपर उस तरह से वर्क भी करना होगा कि आप वैसा कुछ करो लाइफ में, ठीक है। नहीं तो आप इग्नोर होते रहोगे जिंदगी में, और आपको इग्नोर होना नहीं है, आपको स्पॉटलाइट में आना है कि मैं आगे हूँ, ठीक है। और इस तरह का कोई पर्सन मैं, मैं देख पा रही हूँ फीमेल्स आप अपने लाइफ में अट्रैक्ट कर सकते हो, ठीक है। और कुछ लोग के लिए मैं देख रही हूँ कि देखो ये भी एक मैसेज चैनल हो रहा है, अगर आपका स्पेशली फीमेल्स, अगर आपका दिल टूट रहा है या दिल टूट सकता है या टूट चुका है, तो मैं बता दूं कि आपके लाइफ में कोई मेन मेल आएगा, ठीक है, कोई ऐसा मेल आएगा जो आपके लिए सिर्फ बना है। और अभी आपसे कहा जा रहा है वो आएंगे जब उनकी एंट्री अपने आप होगी, आपको अभी अपने ऊपर फोकस करने की ज़रूरत है। ये एक मैसेज मिला है जो आपके लिए है। देख लेते हैं कौन सा मंथ अच्छा रहने वाला है आपके लिए 2023 में। सितंबर, जनवरी, मार्च, जुलाई। तो ये मंथ आपके लिए बहुत अच्छा रह सकता है। आपकी लाइफ किस चीज़ के चारों ओर घूमने वाली है? करियर। करियर मैंने कहा ना, करियर देखिए चाहे आप मेल हो या फीमेल हो, आप दोनों के लिए सेम मैसेज आया कि आप और आपका करियर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इस समय पर। आइए देख लेते हैं। लायन, टाइम टू एक्ट, बैठे रहने का समय नहीं, काम करने का समय है। In need of help, assistant and guidance, तो ज़रूरत पड़ने पे कोई हाथ आपके लिए ज़रूर आएगा, कोई असिस्टेंस या कोई गाइडेंस आ सकता है, या तो आप भी किसी को हेल्प कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे आपके लिए पर्स आया है, pay attention to your finance, इसलिए करियर आया है, अपने फाइनेंस पे ध्यान दो, ठीक है, करियर बनाओ अपना। मैन, डीलिंग और रिलेशनशिप विद अ मैन, क्या मैंने कहा नहीं था कि फीमेल्स आप देख रहे हो, आप किसी मैन से डील करने वाले हो। आइए देखते हैं। थ्रोन, पोजीशन ऑफ अथॉरिटी, ये आपके लिए है और आना चाहती है, इसीलिए आपसे कहा जा रहा है कि अभी करियर पे ध्यान दो। आपके लिए है राजगद्दी, कोशिश करो ज़रूर मिलेगी। Ring, a marriage will take place, either romantic और बिजनेस। क्या मैंने मैरिज के बारे में नहीं कहा था? आइए देखते हैं। टेबल, हार्ड वर्क अहेड, बहुत मेहनत करनी पड़ सकती है आने वाले समय में, मेहनत कराया जाएगा। You feel something is lacking in your life, perhaps love, money and goal. कुछ तो आपके लाइफ में आपको अधूरा लगेगा, चाहे वो प्यार हो, चाहे वो पैसा हो, चाहे वो आपके लिए आपका कोई गोल हो जो आप अचीव करना चाहो। हर इंसान के लाइफ में कोई ना कोई गोल होता है। रिकन्सिलेशन, यहाँ पे कुछ लोगों का मिलन हो रहा है, कुछ बिछड़ों का भी जो बिछड़े हुए हैं, और कुछ ऐसे लोगों का भी जो अभी तक नहीं मिले हैं, तो वो भी तो मिल रहे हैं आपस में, एक हो रहे हैं। तो ये थी आपकी रीडिंग टॉरस। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, सब्सक्राइब नहीं किया तो please subscribe my channel. Thank you for watching.